कि हेलो दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह आप अपनी सब्मीटर खा चोब का बिल बनता है वह बलाब गर पर कैसे चल्कुलेट कर सकते हैं कुछ एसमें कुछ घरों में मकानमालिक आपको कैलकुलेट करके देता है तो आपको भी कुछ तक पता होना चा चौथा यह पांच वार चौटा यहां पर हमारे डिडिंग आती है इस रीडिंग में यह जो इस रीडिंग में यहां पर आपको दिखाई दे रहा है यह आपको काउंट नहीं करना क्योंकि पॉइंट पे होता है जैसे अगर माले ते हम लिखते हैं 139.5 तो यह 0.5 में आगे ह इसको हम काउंटर नहीं करुए अभी फ्रेक्षण वाले हिससे को यहां पर रिप्रेजेंट नहीं करेंगे तो आप जब दी रिडिंग्स देखेंगे जैसे मान लेते हैं आपकी रिडिंग और है दो चार तीन दो एक और यहां पर वोइरा पॉइंट 3 मतलब यह रैड़ व कि 1st January को 1st January को आपके मीटर में ये रिडिंग हो रही है 24,321 और अब 1st February को आपको बिल पे करना है इसका तो माल लेते हैं यहां पर रिडिंग हो रही है आपकी 25,321 मैं इजी-जी फिगर ले रहा हूं यहां पर तो आपकर यहां पर बिल बन गया रिडिंग बन गई वो बन यही एक हजार तो जैसा है आपकी रिडिंग यह बनि यहां पर अभी ठीक है यह आपकी रिडिंग बनी 1st January को इतनी रिडिंग क्या रिडिंग आपके फर्स जन्वरी को आप से 6 रुपए पर यूनिट ले रहे हैं उससाब से यहां पर कल्कुलिशन कर पाऊगी मालनेते हैं कि अगर वह आपके 5 रुपए यूनिट आप से बिल ले रहे हैं यानिकि एक यूनिट के वह पांच रुपए लगाते हैं तब आपका बिल कितना मनेगा तो 1 जनवरी को आपके रिडिंग इतनी थी 1st February को आपके रिडिंग इतनी हो गई जो आपने मीटर में आपके देखनी जिसमें आपने इसको नहीं देखना इसको छोड़ दिना आपने तो इसमें से इसको आपने माइनस कर दिया इस वाले फिगर में से आपने इस वाले फिगर को माइनस कर करें लिए रुट करता है आपके मकान मालिक पर कितने लेता है कहीं पे 6 रुपे लिए जाते हैं कहीं भी पर साथ रुपे लिए जाते हैं ठीक है तो वह इस तरीकी साप अपनी पहले वाली रीडिंग और बारवली रीडिंग को माइनस करके जो आएगा उसको आप पर यूनिट के रेट से आप मल्टिप्लाइए करेंगे तो आपको यह रीडिंग का बेल मिल जाएगा आपको यह निकापका बिल हो गया इसके अंदर पांच से जार को ठीक है बसे इसमा आपको खास आपको छोड़ देना है यह पॉइंट वाल आपको छोड़ देना है बाकि आपको सही रहाएगा हूं जाएगा हुआ है